हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी वोकैब की सीरीज चल रही है, जिसमें हम एकदम बेसिक लेवल से बात करते हैं वोकैब की, और इसको हम बात सीखते हैं नेमोनिक्स और पिक्चर के मदद से। जिनके नेमोनिक्स बन पाते हैं उनको हम नेमोनिक्स से सीखते हैं, और जिनके नहीं बन पाते उनको पिक्चर या स्टोरी के मदद से सीख लेते हैं। और ये क्लास हमारा डेली फाइव पी एम पे आता है, और अभी तक हमने छः क्लासें कर रखी है, या मतलब कह सकते हो कि छः एपिसोड हो रखी है, ये सेवेंथ एपिसोड है। तो अगर आपको pdf चाहिए होगा इनका, तो मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में अपना Telegram चैनल डाल रखा हूँ, वहाँ पे आपको ये pdf मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं अपना क्लास बिना देरी के। तो आज का हमारा वर्ड है एक्यूसेंट। एक्यूसेंट का मतलब होता है बात मानने वाला। इसको कह सकते हैं ट्रैक्टेबल, मैनेजेबल। सिनोनिम्स हो जाएंगे इसके कंप्लिएंट, ऑब्लाइगिंग, और एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो हो जाएगा रिवेलियस। अगर हम इसको बात करें कि कैसे आसानी से रिमेंबर कर सकते हैं, तो आपको ये वर्ड दिख रहा होगा, ये इसके प्रोनाउंसिएशन एक्वेस। एक्वेस मतलब होता है कोई भी चीज एक्सेप्ट करना, एक्सेप्ट। अगर हम सेंट ले ले, यहाँ तो सेंट होता है एकदम कोई भी यूनिट होगी हमारी जो रुपी करेंसीज होती है उसका वन बाई हंड्रेड पार्ट होता है, मतलब कि पॉइंट जीरो वन डॉलर कह सकते हैं या फिर यूरो कह सकते हैं। तो अगर कोई आपका सेंट एक्सेप्ट करे, मतलब छोटा अमाउंट ही एक्सेप्ट कर ले, तो क्या होता है, वो आपकी बात मान रहा है, तभी तो छोटा अमाउंट एक्सेप्ट कर रहा है। अगर आप चाहते हो कि आपके पास कोई स्टाफ है वो आपकी बात माने, तो आप उसे एकदम कम पैसा दोगे, अगर वो आपका काम कर दे तो मतलब कि वो आपकी बात मानता है। ऐसा करके आप इसको रिमेम्बर कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारा नेक्स्ट कौन सा है। तो नेक्स्ट है एक्वायर। एक्वायर मतलब होता है प्राप्त, प्रोक्योर। सिनोनिम्स की बात कर ले ऑब्टेन, गेट, रिसीव होते हैं। और एंटोनिम्स की बात करें तो वो होता है लूज। तो मैं आपको इस पिक के माध्यम से, एक मीम्स है, इसके माध्यम से आपको बताता हूँ कि इसके सिनोनिम्स आपको आपको पता चल जाएंगे और एंटोनिम्स भी पता चल जाएंगे। ये देख रहे हैं, ये बंदा कह रहा है लुक मॉम वन हैंड, इसने अभी कुछ सीखा, एक्वायर किया, इसके लिए एक्वायर किया कि ये एक हाथ से बाइक चला रहा है। कुछ देर बाद कह रहा है लुक मॉम नो हैंड, बिना हाथ हाथ छोड़ के चला रहा है बाइक। तो ये भी इसने एक्वायर किया, सीखा, प्रोक्योर किया, ऑब्टेन किया, रिसीव किया, एक नया स्किल किया। और उसके बाद आप इसके एंटोनिम्स देखो, इसकी मॉम कह रही है लुक सन नो टीथ, तो ये क्या हो गया, लूज कर दिया, अपने टीथ लूज कर दिया। तो इस मीम से आप कह सकते हो कि एक्वायर का आप सिनोनिम्स और एंटोनिम्स एक साथ देख सकते हो एक छोटे से मीम्स में। तो आप यहाँ से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा वर्ड एक्टिवेट। एक्टिवेट मतलब होता है उकसाना। Move, activate, switch on, turn on, stimulate, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। अगर हम बात करें इसके एंटोनिम्स की तो वो होगा डिटेर, डिस्करेज। एक्टिवेट मतलब होता है कोई भी चीज उकसाना।
अगर हम कह सकते हैं कि इसको अगर तोड़े वर्ड को, तो एक्ट मतलब होता है एक्टिंग करना, यू से यू ले लीजिए, एट मतलब खाना। तो आप किसी को कह रहे हो अरे तुम तो खाने की एक्टिंग कर रहे हो, खाने की एक्टिंग कर रहे हो, बंदे को बोलते हो कि यार तुम तो एक्टिंग कर रहे हो खाने की, खाने की अच्छी एक्टिंग कर रहे हो, तो वो क्या होता है एक्टिवेट हो जाता है। वो सोचता है अरे यार मेरी बड़ाई कर रहा है, वो उस काम को करने लगता है, एक्टिवेट होता है, टर्न ऑन होता है, स्टिमुलेट हो जाता है। ठीक है, तो ऐसे याद करते हो तो तुम खाने की बड़ी अच्छी एक्टिंग करते हो, act you ate, act you ate, ऐसे करके तो आपको याद रहेगा कि उकसा रहा है उसको, और कुछ नहीं कर रहा, चुपचाप उकसा रहा है। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करें। नेक्स्ट वर्ड है अडेप्ट। अडेप्ट मतलब होता है अनुकूल बनाना, एडजस्ट, एसिलिमेट, कंप्लाई, ये इसके सिनोनिम्स हो गए। अगर हम एंटोनिम्स की बात करें तो हो जाएगा रिफ्यूज, अनफिट। तो आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हो, ह्यूमन बींग्स, ह्यूमन बींग्स ने अडेप्ट किया ना, पहले जंगल में रहते थे, फिर धीरे धीरे ये इंटेलिजेंट होता गया और भी इंटेलिजेंट हो गया, अब इतना इंटेलिजेंट हो गया कि अभी मेरी क्लास देख रहा है, वोकैब सीख रहा है। तो हम अपने आप को अडेप्ट कर रखे हैं अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो इसको आप ऐसे याद कर सकते हो। नेक्स्ट इजी वर्ड है। तो नेक्स्ट है एडिक्वेट। एडिक्वेट मतलब होता है पर्याप्त, सफिशिएंट, इनफ। सिनोनिम्स हो गए इसके एम्पल। एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा इनसफिशिएंट, इनएडिक्वेट। तो एडिक्वेट मतलब होता है पर्याप्त। तो आपको अगर नींद चाहिए तो आप क्या करते हो, पर्याप्त ही लेते हो। तो एडिक्वेट तो ऐसे रख सकते हो, स्लीपिंग स्टाइल हमारा क्या एडिक्वेट है, क्योंकि हम सोते बहुत हैं, हमें पर्याप्त नींद ना मिले तो हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है। तो एडिक्वेट बहुत ईजी वर्ड है, आपने डे टू डे लाइफ में सुना होगा तो आपको ये याद होगा। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का सेक्शन है, जिसमें आज हम बात करेंगे एल्गोफोबिया। एल्गोफोबिया का मतलब होता है शरीर में कष्ट होने का डर। फोबिया मतलब होता है डर और एल्गो होता है पेन के लिए। तो फियर ऑफ पेन, जिसको शरीर में कष्ट होने का डर हो, सबको होता है, तो एल्गोफोबिया आपको पता चल गया। नेक्स्ट नेक्स्ट है एलियन, अजनबी। सबको पता होगा एलियन कौन होता है। A person belonging to a foreign country different from what you are used to. ऐसा व्यक्ति जो एकदम डिफरेंट हो, आप जैसे दिख रहे हो उनसे एकदम विचित्र हो, उन्हीं को एलियन कहते हैं। सिनोनिम्स हो जाएगा फॉरेन, नॉन नेटिव। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एलिमोनी। एलिमोनी होता है परित्यक्ता पत्नी के लिए निर्वाह निधि। मतलब एक अलाउंस मेड होता है वाइफ को उसके हस्बैंड के द्वारा जब वो लीगली सेपरेटेड होते हैं। मान लीजिए कि इन दोनों का डाइवोर्स हो गया, अगर किसी कपल का डाइवोर्स हो जाता है तो पति सारी जिम्मेदारी उठाता है अपनी पत्नी को, तो जो मनी देता है उसको अपना जीवन निर्वाह करने के लिए, उसी को एलिमनी कहते हैं। ये देख सकते हैं कि मीम्स है कि divorce I was kidding baby, ये कह रही है कि मुझे चार सौ करोड़ एलिमनी चाहिए अगर तुम हमसे डाइवोर्स ले रहे हो। तो ये कह रहा है divorce no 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 I was kidding baby. तो चलिए ऐसा करके आप इसको याद कर सकते हो इमेज से। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एलेगोरी। एलेगोरी मतलब होता है नीति कथा। A story, play, picture E T C in which each character event is a symbol representing an idea, a quality such as truth, evil, death E T C. मतलब ऐसी कथा जिसमें एक स्टोरी होगा या फिर एक नाटक होगा जिस या पिक्चर के माध्यम से हम रिप्रेजेंट करते हैं, सिंबल रिप्रेजेंट करते हैं कि एक आइडिया देता है, एक सीख देगी या फिर एक क्वालिटी बताएगी कि सच्चाई का, बुराई का, मौत का। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये एक कहानी दिखा रहा है, शो कर रहा है एकदम। इसमें आप देख सकते हो कि कैसे ये पिक्चर के माध्यम से कह रहा है, एक आइडिया डिपिक्ट कर रहा है। आप लोग को पता ही होगा स्टोरी एक टर्टवाइज और रैबिट वाली, तो ये भी एक एलेगोरी है कथा है, क्योंकि इससे हमें एक आइडिया मिलता है कि हमें आलस नहीं करना चाहिए। मिलता है ना कि हमें आलसी नहीं बनना चाहिए, अपने काम को जब तक फिनिश ना कर दे बीच में रुकना नहीं चाहिए। तो ये भी एक एलेगोरी स्टोरी है, नीति कथा ही है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एलिटरेशन। एलिटरेशन मतलब होता है अनुप्रास अलंकार। तो ये होता क्या है कि commencement of adjacent words with the same letter, repetition of initial sound in two or more words of a line। मतलब किसी लाइन में ऐसे वर्ड्स जो कि एडजेसेंट आ रहे हो, एक के बाद एक आ रहे हो और उनका जो साउंड होता है इनिशियल साउंड सेम हो और एक से ज़्यादा बार आ रहे हैं। अगर आप बात करें जैसे कि ये स्लाई में एस आ रहा है, स्लाई आप बोल के देख लो, sly snake slither slowly in this sand, एक जैसा आ रहा है ना साउंड, इनिशियल साउंड, तो यही है। और वर्ड भी एक जैसे आ रहे हैं। जैसे इसमें देख लो, Peter Piper picked peck peppers, sea shells sea shells by the sea shore, एक जैसे आ रहे हैं ना साउंड, तो यही होते हैं एलिट्रेशन, अनुप्रास अलंकार, हिंदी में आप लोगों ने पढ़ा होगा। अब जैसे देख सकते हैं पेपल एक जैसा आ रहा है, कोका कोला एक जैसा आ रहा है, डंकिन डोनट्स, ये आ रहे हैं ना एक जैसा शब्द, तो ऐसे ही आप याद कर सकते हो इनको। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट ईडियम एंड फ्रेजेस का सेक्शन है जिसमें अ डॉग्स लाइफ, मतलब दयनीय अस्तित्व, अ मिजरेबल एग्जिस्टेंस। अगर आप डॉग की लाइफ की बात करें तो वो बहुत ही दयनीय स्थिति में होते हैं। अगर आप स्ट्रे डॉग की देख लो, कहीं भी मरे पड़े होते हैं, कभी रोड पे एक्सीडेंट हो जाता है या फिर कोई पत्थर मार देता है, उनको ठीक से खाना नहीं मिल पाता है। आप देख सकते हो मौसम में बारिश हो रही, भीगना पड़ता है, ठंडी में उन्हें कांपना पड़ता है। तो आप कह सकते हो कि कुत्ते की जो लाइफ होती है बहुत ही दयनीय होती है, तो इससे आप रिलेट कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट मैंने क्या किया है कि डॉग पे जो भी ईडियम्स है मैंने कोशिश की है कि सारे मैं आपको एक साथ दे पाऊँ। तो कौन कौन से ईडियम है? डॉग ईट डॉग, अरे कुत्ते कुत्ते को खा रहा है, मतलब क्या है कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, इंटेंसली कॉम्पिटिटिव, मतलब बहुत ज़्यादा इतना कंपटीशन है कि कुत्ते कुत्ते को खा रहा है। अगर आप गली में हो और बहुत ज़्यादा कुत्ते हो गए होंगे, उनको खाने के लिए नहीं मिलेगा तो क्या करेंगे, एक कुत्ते दूसरे को मारेगा, तो वही कह सकते हैं डॉग ईट डॉग, मतलब बहुत कॉम्पिटिटिव माहौल है।
Rain cats and dog मतलब रेन वेरी हैपली, जब कुत्ते और बिल्ली बरसेंगे मतलब बहुत बारिश हो रही है। Dog and pony show, dog और पोनी शो का मतलब होगा a flashy presentation often in a marketing context, marketing के लिए यूज किया जाता है डॉग एंड पोनी शो, एकदम ताकि आपको फ्लैशी लगे कि आपका आकर्षक उस पर जाए, ऐसा मार्केटिंग कॉन्टेक्स्ट बनाते हैं, एडवर्टाइजमेंट वगैरह करते हैं। Fight like cat and dog, कुत्ते बिल्ली की तरह झगड़ना मतलब कि आर्ग्यू करना, हर बात पे एक दूसरे से आर्ग्यू करते रहना, कपल में होता है। अगर आप कपल हो, आप दोनों अंडरस्टैंडेबल नहीं हो तो आपको कुत्ते बिल्ली की तरह झगड़ा होता है, fight like cat and dogs बोल सकते हैं। The tail that wags the dog, a small part of something that control the whole thing. अब कह रहा है कि पूंछ जो है जो कुत्ते को अपने आगे पीछे ना, वैग मतलब हिलाना डुलाना, तो पूंछ हिलाना मतलब कि बहुत ही स्मॉल पार्ट है जिसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, वो कंट्रोल कर रहा है बड़ी चीज को, ठीक है। Every man and his dog मतलब मेनी पीपल, इसका एकदम सिंपल सा मतलब है हर इंसान है, हर इंसान के पास एक कुत्ता है, मतलब बहुत सारे लोग हैं। Fight like cat and dogs, अभी इनका continually arguing with each other, tail wag भी कर रखा और every man and his dog भी कर रखा। गो टू डॉग्स, कुत्ते के पास जाना, to become disorder to decay. अगर कोई कह रहा है कि आपको कि गो टू डॉग्स, डॉग्स के पास जाओ, मतलब कि आप डिसऑर्डर्ड हो, मतलब आपका आप समय समाप्त हो गया कि कुत्ते से तुलना कर रहा है आपकी, ऐसे जैसे करते हैं ना कि कुत्ते जैसे हो, ऐसे बोल देते हैं लोगों को, तो हम उसको क्या करते हैं, डिसऑर्डर करते हैं, उसको नीचे नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, तो इसका मतलब हो सकता है go to dogs. Have a dog in the hunt, fight race, to support a certain person in a competition, किसी एक पर्सन को या किसी खास पर्सन को सपोर्ट करना रेस में को कह सकते हैं have a dog in hunt. Puppy dog eye मतलब अ बेगिंग लुक, अगर आप छोटे कुत्ते के बच्चे की आंख देखोगे ना तो वो बहुत ही प्यारा होता है, ऐसा लगेगा कि वो आपसे अट्रैक्शन खींच रहा है, तो बोल सकते हैं a begging look. My dogs are barking, my feet hurt, मेरे कुत्ते भौंक रहे हैं, मतलब कि अगर कुत्ते भौंक रहे होंगे तो आपको हर्ट होगा ही, क्योंकि साउंड इतना ज़्यादा आएगा बार्किंग का कि आपको आपके कान हर्ट होने लगेंगे, तो बोल सकते हैं my feet hurt, इसका मतलब होता है फीट हर्ट, तो आप ऐसे एग्जाम्पल ले सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ ड्रॉप इन बकेट, मतलब ऊंट के मुंह में जीरा, मतलब बहुत ही कम, अ वेरी इनसिग्निफिकेंट अमाउंट कह सकते हो। अगर पूरी बाल्टी में एक बूंद पड़े तो कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं होगी। आपने हिंदी में पढ़ा होगा कहावत, ऊंट के मुंह में जीरा। और एक और होता है, एक और इसी से मिलता जुलता सेम ही होता है ईडियम, तो आप लोगों को मैं कुछ सेकंड देता हूँ, आप लोग टाइप करके बताओ कमेंट्स में कि कौन सा ईडियम। चलो तो चलिए आपका टाइम हो गया होगा, चलिए देखते हैं कि वो इडियम है कौन सा। तो वो इडियम है अ ड्रॉप इन ओशन। ये भी सेम है, ऊंट के मुंह में जीरा, very small amount compared with what is needed और एक्सपेक्टेड। अगर ओशन में, समुद्र में, महासागर में अगर एक बूंद गिर जाए तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, कोई फर्क ही नहीं पड़ना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट और ड्राई रन, पूर्वाभ्यास, रिहर्सल ऑफ एन इवेंट, किसी भी इवेंट का रिहर्सल करना। कि आप देख सकते हो कि ये फायर ब्रिगेड वाला है तो पानी बर्बाद करेगा नहीं, तो पहले से अगर इसको प्रैक्टिस करना है तो क्या करता है, बिना पानी का ही ऐसे ही एज्यूम करता है कि पानी निकल रहा है तो अपने प्रैक्टिस कर लेते हैं, ड्राई रन कह सकते हैं इससे। A fine state of affairs, अप्रिय स्थिति, एन अनप्लीजेंट सिचुएशन। अगर आपका अफेयर हो गया, अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से हो और आपका अफेयर हो गया तो फिर आपके लिए सिचुएशन प्रिय नहीं होती है, बहुत ही अनप्लीजेंट सिचुएशन हो जाती है। तो आप यहाँ से याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा आ गया पेंडोरा बॉक्स, जिसमें हम भानुमति का पिटारा खोलते हैं, जिसमें कि हमारे गोल्डन रूल्स होते हैं ग्रामर के, सौ गोल्डन रूल हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अभी हमारा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट चल रहा और सेवेंथ डे है, तो आज सेवेंथ रूल हम डिस्कस करेंगे। सेवेंथ रूल कह रहा है कि a collective noun takes a singular verb when the collection is thought of a whole, a plural verb when the individual of which is composed are thought of. कह रहा है कि अगर कलेक्टिव नाउन सिंगुलर वर्ब कब लेते हैं, जबकि सारे का थॉट एक बताए कि बहुत सारा कलेक्शन लेकिन सबका थॉट या एम एक हो, तो वहां पे हम सिंगुलर वर्ब करेंगे। लेकिन उस कलेक्शन के अगर एम अलग हो, सबके थॉट अलग अलग हो, मतलब कि सबके थॉट अलग हो, एम अलग हो, तो हम वहाँ पे प्लूरल वर्ब यूज करते हैं। एग्जाम्पल देख सकते हैं कि the council has chosen the president. जितने भी काउंसिल के मेंबर हैं सबका एक ही मत है कि एक ही व्यक्ति को प्रेसिडेंट चुनेंगे, तभी तो प्रेसिडेंट चुने, मतलब सबका थॉट एक जैसा है, तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब लग रहा है। The military were called out, अब मिलिट्री को बुलाया गया, तो मिलिट्री में बहुत सारे जवान होंगे, तो जरूरी नहीं कि सब एक ही जैसे हों, सब डिफरेंट होंगे, तो यहाँ पे वेयर लगा रहा है क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट का बोध हो रहा है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, आप इसको याद कर ले, आपको बहुत ही काम आएगा एरर डिटेक्शन और Sentence improvement. चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा क्यू क्वेश्चन का सेशन आ गया, जिसमें हम C G L second December twenty twenty two के करेंगे शिफ्ट थ्री की बात। तो चलिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको मिलेंगे दस सेकंड आंसर करने के लिए। तो पहला क्वेश्चन है वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है आपको, एडजस्ट और मेक राइट और करेक्ट अमेंड। चार ऑप्शंस मिले, फटाफट आंसर कीजिए। तो चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया। अभी तक आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा, तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा रेक्टिफाई। रिक्रूट मतलब क्या होता है? भर्ती करना। रिक्रिएट, रिप्रोड्यूस कह सकते हैं। रिक्रिएट भी है इसका, रिक्रिएट का मतलब होता है रिप्रोड्यूस और रिक्रूट मतलब होता है भर्ती करना। रिकोर्स का मतलब होता है सहारा या शरण देना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ओ डब्ल्यू एस ही है, दस सेकेंड मिलेंगे। हैविंग अ शोइंग और showing an excessively high opinion of one's appearance, abilities और वर्थ। चार ऑप्शन है। चलिए आपका टाइम अप हो गया, अभी तक आप लोगों ने आंसर दे दिया तो इसका राइट आंसर है वेन. ठीक है, सुपीरियर होता है बेटर, बेहतर बोल सकते हैं। वेन मतलब होता है बेकार, यूजलेस। ठीक है, और एक नया वर्ड आया ओटियोज, इसको बोलते हैं ओटीओस, ओस बोलते हैं। ओटीओस मतलब होता है लेजी, इसका मैं लिख देता हूँ लेजी, और लेजी इंडोलेंट भी बोल सकते हैं, इंडोलेंट सिनोनिम्स हो गया। डोमिनेरिंग का मतलब होता है प्रभावी, डोमिनेरिंग मतलब प्रभावी, इसको बोल सकते हैं बुली, जिसका प्रभाव हो। और क्या बोल सकते हैं? हेक्टर, हेक्टर भी बोल सकते हैं। और क्या बोल सकते हैं? मेनेस, मेनेस भी बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूट ही बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड्स के लिए, और चार ऑप्शन है। A date when both day and night are of approximately equal length. अभी तक आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा, आप लोगों ने ज्योग्राफी में पढ़ा ही होगा, तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर अभी तक कर दिया होगा आपने, इक्विनॉक्स होगा। जबकि ऐसा दिन जबकि डे और नाइट इक्वल होते हैं तो उनको बोलते हैं इक्विनॉक्स। इक्विलिब्रियम मतलब होता है संतुलन, ठीक है। इक्विआइन मतलब होता है, इक्विआइन जो होता है वो हॉर्स से रिलेटेड होता है, रिलेटेड टू हॉर्स। इक्वेटर आपको पता है भूमध्य रेखा। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ईडियम का मतलब बताना है, दस सेकेंड मिलेंगे। बीट अराउंड the Bush, ये काफी बार ssc में पूछा गया और बहुत ही इजी ईडियम है, आप लोग बहुत जल्दी आंसर कर दिए होंगे और सबका सही होगा मैं मान रहा हूँ। तो चलिए आपका टाइम अप हो गया और इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा? Second, beat around the bush मतलब झाड़ी के आसपास मारना, मतलब क्या है कि मेन टॉपिक से भटक जाना, मेन टॉपिक पे नहीं आ रहा है, इधर उधर की बातें करना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम बताना है अंडरलाइन वर्ड डाइवर्सिटी का। चार ऑप्शन है, मेलनकोली, इक्विलिब्रियम, एफिनिटी, यूनिफॉर्मिटी। तो चलिए फटाफट आंसर कीजिए, देखता हूँ किसका आंसर सबसे पहले आता है। तो इसी के साथ आपका समय सीमा समाप्त हो गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा, एंटोनिम्स पूछा है ना, तो वो होगा यूनिफॉर्मिटी। तो बात करें डाइवर्सिटी मतलब होता है विविधता, variety, diverseness, assortment, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। मेलेनकोली मतलब होता है उदार, मेलेनकोली मतलब होता है उदार, उदार हो गया तो अब इसको कह सकते हैं वो वो सौरो, सैडनेस कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट हमारा इक्विलिब्रियम आपको बता ही चुका हूँ। एफिनिटी, एफिनिटी का मतलब होता है मेल या लगाव, एफिनिटी मतलब कह सकते हैं लगाव, लगाव या फिर मेल। और इसका सिनोन इसके सिनोनिम्स के बात करें तो कोहेसन, कोहेसन हो जाएंगे इसके सिनोनिम। और चलिए एक ही सिनोनिम्स काफी है इसका। यूनिफॉर्मिटी मतलब होता है समानता, इक्वालिटी, फ्लैटनेस। नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट हमारा सिनोनिम्स बताना है आपको, अंडरलाइन वर्ड सेटिस्फैक्शन का, बहुत ही ईजी, आप लोग बहुत जल्द कर लोगे आंसर। ऑप्शन फर्स्ट है refreshment, second pride, third contentment और फोर्थ है ब्लिस। चलिए आप अभी तक आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा, सबका सही होगा I guess. तो इसका सही आंसर होगा कंटेंटमेंट। सेटिस्फैक्शन मतलब क्या होता है आपको सबको पता है, सेटिस्फाई तो हो जाना, सेटिस्फैक्शन उसी को कहते हैं। अगर आप बात करें रिफ्रेशमेंट का, तो रिफ्रेशमेंट एक नाश्ता भी होता है और तरोताजा भी होता है, तो स्नैक्स भी कह सकते हैं, रिवाइवल, रिस्टोरिंग भी कह सकते हैं। प्राइड मतलब होता है गर्व, प्राइड कहते हैं गर्व, इसको कह सकते हैं डिग्निटी, डिग्निटी बोल सकते हैं, ऑनर बोल सकते हैं, ऑनर बोल सकते हैं, सेल्फ रिगार्ड बोल सकते हैं। और बात कर ले हम किसकी, कंटेंट, कंटेंटमेंट मतलब होता है सेटिस्फैक्शन, दोनों सिनोनिम्स हैं। और ब्लिस मतलब होता है परम आनंद, ब्लिस मतलब परम आनंद, इसको कह सकते हैं परम आनंद, परम परम आनंद होता है, परम आनंद। तो इसको इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा जॉय, प्लेजर और क्लाउड नाइन भी बोल सकते हैं, क्लाउड नाइन, क्लाउड नाइन भी बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन भी सिनोनिम्स बताना है आपको वर्ड का, डेलिबरेट का। चार ऑप्शन है, कैजुअल, हैस्टी, प्लान्ड, रस्ट। आपको मिले हैं दस सेकेंड, देखते हैं कौन पहले बताता है आंसर। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। तो आपका टाइम अप हो गया और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा प्लान। डेलिबरेट मतलब, डेलिबरेट मतलब प्लान, इसके सिनोनिम्स है। अगर हम बात कर ले, डेलिबरेट मतलब होता है जानबूझकर, मतलब प्लान करके, ठीक है। कैजुअल मतलब होता है अनौपचारिक रूप, बोल सकते हैं इसको फ्रेंडली, इनफॉर्मल, इजी गोइंग।
और बात कर ले हैस्टी, हैस्टी मतलब होता है रस्ट भी बोल सकते हैं, जल्दीबाजी में होता है, जल्दी में, हरीड, रैपिड, रस्ट, ये सब इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमको सिनोनिम्स बताना है मैग्नीफाई का। बहुत ईजी वर्ड है, अभी तक आप लोगों ने बता दिया होगा। Expand, magnanimous, miniature, under emphasis. तो चलिए आपका टाइम अप हो गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एक्सपेंड। मैग्नीफाई करना मतलब इनलार्ज करना, एक्सपेंड करना। मैग्नीमस का अगर हम बात करें, मैग्नीमस मतलब होता है दयालु, दयालु इसको बोल सकते हैं kind, generous, kind, generous, open hearted बोल सकते हैं। मिनिएचर होता है किसी भी बड़े आकार या का या वस्तु हो या फिर कोई भी बड़ा आकार का वस्तु हो तो उसका एकदम लघु रूप, एकदम छोटा रूप जो होता है, जैसा है वैसा ही छोटा रूप होता है, उसी को मिनिएचर बोल सकते हैं। टीनी, लिटिल इसको बोल सकते हैं। अंडर इंफेसिस मतलब होता है अल्प बलन, मतलब प्लेस इनसफिशिएंट इंफेसिस, एकदम इन इनसफिशिएंट इंफेसिस किसी चीज पर डालना, मतलब अंडर वैल्यू करना, उसको डाउन प्ले करना। चलिए तो आज का आज के लिए बस इतना ही। तो आज का सेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। अगर जिन दोस्तों को भी वोकैब पढ़ना होगा तो उनमें शेयर करें, और अपना स्कोर ज़रूर बताएं कि आपको कितने आए हैं इन आठ क्वेश्चन में से, आपके कौन से सवाल सही हुए, कौन से गलत हुए, और आप कौन से नेमोनिक्स बना पाते हैं वो भी आप शेयर कर सकते हैं। तो thank you, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।